जौनपुर में बरसटी थाने की पुलिस को बड़ी सफलता हात लगी है पुलिस ने फरजी धंग से आधार कार्ट बनाने वाली चारा वियुक्त को गिरपतार किया है उनके पास से आधार कार्ट बनाने के लिए 31,000 रुपए प्रिंटर मसीन, आधार कार्ट, लिमनेशन मसीन और भारी संख्या में फाम बरामध हुआ है चेत्रा दिकारी मडियाउं स्पी उपाध्याय ने प्रेस्वार्ता कर जानकारी देते हुए बताया कि कानपुर गाउं से सूचना मिली की कुछ लोग 4-400 रुपए लेकर कूट रचित तरीके से फर्जी आधार कार्ट बना रहे है सूचना मिलते ही थानद्यच रामसरी गवतम हमराही सिपाही के साथ मौके पर पहुँचकर आधार कार्ट बना रहे लोगों को ग्रबतार कर लिया यह कि रोगों पिछले 6 महीने से चेत्र में फर्जी आधार कार्ट बनाने का काम कर रहा था कल दिना 28-2021 को थाना बर्चटी देत थाना दिच को जरिए मुक्वित सूचना मिली कि कुछ लोग पब्लिक से पैसा लेकर फर्जी आधार कार्ड बना रहे हैं जिन आधार कार्डों के जरिए तमाम गलत अवयतकारी किये जा रहे हैं सूचना पर फानादेशी दौ़रा चार अविक्तों की गिरफतारी की गई गराम कान कूर से जिनके नाम निलेश बिंद शुरेश बिंद योगेश शर्मा और विकास बिंद इनके पास से दो प्रिंटर लेमिनेशन मशीन इसकैनर इसकैनर प्रिंटर इनालेज्मेंट पत्र खाली फार्म आधार कार्ड एथेंटिकेशन पत्र वह तीन हजार रुपए नगत बरामद हुए है अभिक्तों को बिरुद मुगदमा प्रासंख्या एक्सवस्थी बटेगी इसमें एक अभिक्तों मौके से भागने में शफल हो गया है अन्सुल नाम का अभिक्त है वो हडिया जनपते रहने वाला है प्रियाग राज हडिया का जी सार इन्होंने कुछ बताया कि किसके कहने पर यहां आना हुगा इनका नहीं यह लोग चारु मिलके आंसुल इसका मे बनाके यहां अतर लोगों से पैसे लेकर चार्सों पान्सुल रुपए लेकर फर्जी आधार कार्ड बनाते थे इसकी आधार कार्ड अब बनाने की विवस्ता बाइंक और पोस्टाफिस में रह गई है और इस छेत में काफी दिनों से सिकायते मिल गई थी पूल में पंचा कराने की सहस्तुतित की जाएगा इसमें पुरस्कार के लिए पुली संदिछक महुदय को मेरे तर्फ से पक्रत जाएगा और इसी पूरी टीम को पुरस्कत करें जाएगा